बारतिय जनता पार्टी का अपने देखा होगा, शाड़े चार साल तक कहीं नजर नहीं आई, जनता ऐसे टूटी वही थी, आपस में लड़ाई थी, कोई माइक खींच रहा है, कोई पोस्टर से बाहर निकाल रहा है, जनता अंदोलन कर रही है, बारतिय जनता पार्टी का अं करना है दिए कि साड़े चार साल से राजिस्थान में कॉंग्रेस पार्टी सड़कों पर है हम केंद सरकार के खिला प्रोटेस्ट करते आ रहे हैं डाइसों से जादा धरने प्रदर्शन हम कर चुके हैं साड़े चार साल में कल जो बयान आया था मीटिंग के बाद में कॉंग्रेस की सभी नेता यहीं के तो खुद सचन पालेट न Eugene Palin ने बाद कही थी कि हम एक बार फिर से यह जो राजिस्थान का इतिहास है वो इस बार बदलेगा तो राजिस्तान वा विधानसवा चुनावों की तैयारी तो चली रही है और कॉंग्रेस पार्टी लगातार अपनी जो प्लानिंग है वो धीरे-धीरे करके है वो सामने रख रही है अभी रोध प्रदेशन हुआ ही आपने देखा कि जो राहूल गांथी को लेकर जो डिसीजन लिया था गुजरात हाई कोट ने उस पर पुनरवचार याजखाती उसको खारिश कर दिया जिसके खिलाफ कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं ने दिल्ली से लेकर जैपूर तक प् सर क्या प्लानिंग अब रहने वाली है आपके देखे चुनावों को अगर आप देखें तो चुनावों में राजस्थान में दो मुद्दे हैं एक मुद्दा तो यह है कि जो केंद्र की मोधी सरकार है जिसने महंगाई और बिरोजगारी के बोच तले जंता को दबा रख कर दूसरी और अशोग गहलोब सरकार है जो लगातार महंगाई से बचाने के लिए और रहा देने का कारे करी चाहाई पांस सुर रुपे में गैस सिलेंडर हो सौ यूनिट बिजली फ्री हो किसानों को दो जार यूनिट बिजली फ्री है पच्चिस लाग रुपे तक का अगर अशोग गहलोब सरकार इस तरह के लाब दे सकती है तो मोदी सरकार क्यों नहीं मोदी सरकार क्यों 500 रुपे में गैस सिलेंडर नहीं दे सकती है पैट्रोल डीजल और सोई गैस के दाम लगातार बढ़ाए जा रहे हैं जबकि अंतर अश्य बाजार में कच्चे तेल के चैंपों को लेकर तो उनकी निराकरन के लिए कोई प्लानिंग की है कॉंग्रेस पाधी ने उसके वड़ी है कि जो लोगों की शिकायता करते हैं अधिकांश केंपों में आप देखेंगे कि हमारे कॉंग्रेस के वरकर जो हैं वहां पर आपको मेलेंगे वो ट्रेंड हैं उनको पता है क्या करना है किस तरह से किस योजना का लाब किस विक्ति को मिल सकता है यह दिखाते हैं उनको बैठ के उनको कोई परिशानी वहा वो वंचित ना रह जाएं और उन्हें कोई परिशानी ना हो इसका ध्यान रखते हैं हमारे पार्टी के कारे करता है। साड़े चार साल तक कहीं नजर नहीं आई। उन्हें आटक से लेकर के इनकी जतनी सरकार हैं हरियाना की सरकार है, मत्यप्रदेश की सरकार है, गुजरात की सरकार है, करप्शन के केसिस लगाता बढ़े रहे हैं और जन्ता उससे द्रस्ट है। जनता अंदोलन कर रही है, भारती जनता पार्टी एक अंदोलन नहीं कर पाई, करप्शन को खत्म करने का काम हमारी सरकार ने किया, जितने करप्ट ऑफिसर्स थे, एस पी से ले करके आई एस तक, वो राजस्तान की गैलोज सरकार ने पकड़े, उनको जेल के सीख्चों के पी कि मत्या कर लिती, उसका पूरी एसोसेशन ने सरकार के खिलाफ मुद्दा उठाया था कि यहां पे अगर ठेका कोई लेना है, पेइमेंट कराना है, तो 40% कमिशन देना पड़ता है, तो यह होते हैं करप्शन के मुद्दे करप्ट को पकड़ना, यह करप्शन का मुद्दा नहीं होता, यहां मुद्दा यह है कि एक मात्र हिंदुस्तान की सरकार है, जो इतने सारे सत्रा सो पचास करप्ट आफिसर्स को आज जेल के सिक चुके पीछे, पहुचा चुकी है, और दूसरे आपने कहा कि जो मुद्दे हैं कानून वियस्था का मुद्दा है, कानून वि बड़ी बात देखिए, बीजेपी गॉवर्मेंट में दो सो बहतर दिन लगते थे एक रेप केस में इन्वेस्टिकेशन में ओसतन, कितना लंबा समय होता है, कब नियाय मिलेगा, आज बावन दिन में पुलिस इन्वेस्टिकेट करके जेल के सिक्चों के पीछे लोगों को अपरादियों को पहुचा रही है, इसी तरह कि अगर आप मामले देखें कि 35% केस बीजेपी शासन में जो महिलाओं के उत्पीडन के थे, रेप केसिस थे, वो कोड के दवारा दर्ज होते थे, यानि कि उनको एक केस दर्ज भी नहीं करती थी पुलिस बाचपा शासन में, आज नयाय मिल रहा है, नयाय दे लाने के काम किया, समवेधन शीलता के साथ, भारतिय जनता पार्टी जब यह मुद्दे उठाती है, तो केवल इसलिए कि बयान दे दिया, सुर्खी में आज हैं, कि नाम याद रहे लोगों को, उनको भी पता है, आने वाले 5 साल तक तो, 5- साल जो बचे हैं, उसमें बीजेपी की सरकार तो छोड़िये, सरकार के यह बड़ी मुश्किल से यह निता जीतने वाले हैं, कुछ अगर 2-45 जीतेंगे तो, ऐसी परिस्तिती है, सर गुटवाजी की आपने बात की, बीजेपी की, मुद्दों की बात की, लेकिन कॉंग्रिस इसमें भी राजस्तान में खूब गुटवाजी की खबरे उठी हैं, आप जानती हैं, सचिन पाइलेट अगर देखा जाए, तो पेपर लीग का मुद्दा तो उन्होंने भी उठाया था, एवन मुआबजे की मांग तक उन्होंने कर दी थी, तो उस पर क्या कहेंगे? अब आजीवन कारवास का प्रावदान ला रहे हैं, इसके अलावा और्गनाइस क्राइम के खिलाफ कारवाई कर रहे हैं, अभी आपने दो दिन पहले सुना होगा, डेली में स्टेटमेंट जारी है, वहामरे सारे नेताओं ने का, एक मात्र देह है, दोबारा सरकार लाना, यह चाहे कारे करता हो, चाहे नेता हो, सबका धे अभी और कोई ध्यान नहीं है, भारतिय जन्ता पार्टी में आपने देखा भी लगातार इनके तीन सबा हुई, केंदरे मंत्रियों ने आये थे, केंदरे सरकारी को अपलब्दियां लेने, पूर विधायक को एक वरतमान के इशारे पर बोलने ने दिया गया, उसका आज समाई कचीन लिया, उसी की कॉंस्टेंसी में, हमारें तो नहीं होता है ऐसा, वसंद्रा राजे जी के सम्मिलन करती हैं, उसमें कोई बीजेपी का प्रतेनी दी नहीं पहुँचता, जोदपूर जाती है, वहां पर ये का जाता ये गोटबाजी के तो यही सिंबल है, हमारे उपर तो आरोप लगाता है वीजेपी वाले, तीन महीने में सरकार गर जाएगी, छे महीने में सरकार गर जाएगी, अब राज जे सबा चुनाव में सरकार गर जाएगी, क्या हुआ? भारते जनता पार्टी अपने गोटनों के पहलोत ने धौलपुर में सभा के दोराने ये बयान दिया था कि कॉंग्रेस के हमारे ही कुछ विधायक ने अमित शाह से पैसे ने लिये थे 10 से 20 करोड की बात उन्होंने कही थी तो उन्होंने साथ में ये भी कह दिया था कि ठीक है मैं लोटा दूँगा अगर कुछ थोड़ है वो एक ही बात कहेगा एक कारे करता है एक ही बात कहेगा कि हमें चुनाव जीतना है यूवा जो होते हैं वो यही सवाल करते हैं नजर आते हैं क्योंकि अगर थोड़ा बहुत देखा जाए ना तो सचिन पाइलट ने जो मुद्दे उठाए थे उनको लेकर बहुत चर्च सरकार की यूजणाउं के अधर पर वापिस सटा में लोटेंगे हम सब को सटा में लोटने के लिए कारे करना है ठीक है यह बात है दूसरी चीज है कि आपने यहाँं के मुद्दे की बात की भारती जनता पार्टी का सब्सक्राचार तक होता है जब कि योवा से अगर आप तो यह युवा हैं युवाओं को उच शिक्षा के लिए विदेश बहजने का हम स्कॉलर्शिप देने हैं कि आप विश्वास कर सकते हैं कि पचास लाक रुपे तक की ट्यूशन फीस राज़े संसरकार दे रही है विदेश जो जा रहे हैं युवाओं यहां कोचिंग के लिए कॉम्पृटिटिव एक्जामस में जो कोचिंग करते हैं 30,000 युवाओं को अनुप्रती कोचिंग योजना के तैत लाब दिया जा रहा है उनको कोचिंग के उनके फीस भरी जा रही है तो नौकरी भी दे रहे हैं कोचिंग भी दे रहे हैं पढ़ाई दें लेकिन एक बात ता है कि अभी दुबारा हमने यह निर्णे लिया है कि जो बरती प्रक्री आई जैसे हमने सरली करन कर दिया कि एक बार फीज देने के बाद दुबारा किसी कमप्टिटेव एक्जाम के लिए फीज उसको देनी नहीं पड़ेगी एपलाई करने पर बहुत सारे ऐसे जो परिक्षाइं हैं यह पद हैं जिनके लिए इंटर्वियू भी नहीं देना पड़ेगा कुछ ऐसे हैं कि आपको एक एक एक्जाम देंगे और उसमें कई तरह के जो पदों की समान जो पद हैं उनकी बढ़ती है एक साथ हो जाएंगी दूसरी चीज अभी हमने य जो पर बड़ती लीक में थे बड़े से बड़े आदमी को हमने पकड़ा हमारी पुलिस ने पकड़ा और आश्चर होगा आपको यह जान करके कि भारतिय जनता पार्टी आज जिन मुद्दों को उठाया रही है पेपर अगर कोई लीक हुआ सबसे पहले सरकार नेगोशना क पकड़ करके कि यह पेपर लीक हो गया इसलिए हम ने रस्त कर रहे है भारतिय जनता पार्टी उसके बाद कि सब क्यों लीक हो गया आपने नहीं पकड़ा था हमारा तंतर था जो यह तंतर एक तंतर रोकने का काम करता है एक तंतर नजर रखता है तो मान लीजिए कहीं से ल बीजेपी ने निए पकड़ा बीजेपी ने निए उजगर किया कि पेपर लीक हुए है अब आगे की रणिती क्या रहने वाली है कॉंग्रेस की राजस्तान के शुनाव खोले कर देखे साड़े-चार साल से राजस्तान में कॉंग्रेस पार्टी सड़कों पर हैं हम केंड सरक लोगों के आने वाले समय में भी कॉंग्रेस कारे करता आपको सड़कों पर ही मिलेगा जब तक सरकार ना बन जाए हम शांती से बैठे वे नहीं मिलेगा एस बार जना बन जबती या Malikा रजिस्तां का इतियास है कि हर पाट साल में हैं वो सरकार से बदलती है इस बार ऐसा क्या कॉंग्रेस करनेज़ा रही है քर क्योंकि कि कल जो बयान आया था impedance के बाद में कॉंग्रेस की सभी नेता यहीं था तो खुद सचिन पालेट नहीं बा जीतेंगे बीजेपी को चुनाव तो छोड़िये अभी तो वो नेता कौन बने इस उल्जन में हैं पहले उस उल्जन से निकलें तब मैदान पर आप आएंगे अभी तक जितने कॉंग्रेस का फिक्स है कि निता कौन होगा चैरी को लेकर बहुत ऐसे चलता रहता है डामंडोल से सिच्वेशन होती है कॉंग्रेस पार्टी ने कई बार इस पष्ट किया है हमारे बड़े नेताओं ने भी सपष्ट किया है जगे जगे सपष्ट किया है कॉंग्रेस पार्टी चुनाव लड़ती है यहां कॉंग्रेस पार्टी ही चुनाव लड़ती है और कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनती है वहां बीजेपी में पिछली बार उन्होंने चेहरे पर चुनाव लड़ता है, हमसे बहुत सवाल किये थे, यह चेहरा कौन है, इनका तो चेहरा ही नहीं है, फिर भी हम जीत गए, आज हम उनसे बूचते हैं कि आपका चेहरा कौन है, क्यों उनके केंद्रिये जो मंत्री अमित भी था, वो भी फीका पड़ चुक है, अलग-अलग स्टेट्स में पंजाब, करनाटक, हेमाचल, देखा न हमने, तो चुनाव लड़ता आने दीजिए, और चुनाव में आप परिणाम देखेगा, बहुत अच्छे मार्जिनस हम जीतेंगे, बहुत अच्छी संख्या में जीतेंगे, भारते जनता पार्टी विलुप्त होने की स्टिती में है, बस कोच चंद नेता हैं, जीत जाएं वो उनकी किस्मत, लेकन मुश्किल है भी इची भी खा, चुनाव में मतलब 20-30 की संख्या भी ले आएं, बहुत बड़ी बात होगी, चले ठीके, तो ये थी हमार साथ में कॉंग्रिस के प्रवक्ता सौणीम चतुरुवेदी जी, जिन्नों ने इस परश तोर पर बीजेपी की जो कमिया थी राजिस्तान वो भी गिनाई, और साथ साथ में कॉंग्रिस की रणनीती को भी बता दिया कि क्या कुछ रणनीती रहने वाली है, और ये भरोसा ज ख़वरों के लिए बिजिट करें दफेक्ट इंडिया की वेबसाइट और डाउनोड करें दफेक्ट इंडिया एंड